बारत के आजादी को 36 साल हो चुके हैं पर आज भारत पर कई ऐसे ग्रामीन शेत्र हैं जहां हम काफे पिछड़े नज़र आते हैं जहां एक तरह सरकार बड़े-बड़े दावी करते हैं विश्चत भारत को लेकर जो किस बात की दावी करते हैं कि भारत प्रगती की और सब त किनात के मजरव गोदोली में आज भी गरीबों की कच्चे मकान बने हुए हैं जहां कि कहानी बरसात के वक्त और भी बुरी नज़र आती है च्छतों से पानी टपकना शुड़ू हो जाता है जिसमें जीवन बसन करना बहुत मुश्किल हो जाता है वही पिडित परिवार द पाने वादे से और उंक का ढूली कि रहने आले हुम्सी आत्ना था जाणात ह už अम पर्धान द्वारा कहते हुए हैं कि अभी नहीं मेलेगा आपको हम लोग का पानी को जैसे घर गिर गया हम लोग को बहुत परसामी हो रही है हम लोग को रहने हम эфф пл समिस्टा है जोटे-चोटे-चोटे बच्छे है हम लोग कहां रहेंwahे हम लोग का जल्दी स मशिया आतना थैं लोग का पानी कोजर सब से अच्छा क्या नाम है आपका। किया समस्या है वारा पंचायत मसी आतना थे हम लोग का पानी को दो सबसे अच्छा था हम लोग के समस्या है नमस्कार मैं तुदुदुशूने एक स्वावत है आपके एक्सपेस न्यूज में भारत को आजाद यह चेतर वर्स हो गया लेकिन वहीं अगर विक्सथ भारत के हम बात करें तो कुछ ब्रामिल चेतर ऐसे है जहां पर यह विक्सथ सवरूप देखने का नहीं होता है हम आपको बताते हैं तब उसके सोनबा तो दियेगी एक पिरिक जिनकी यह शिकायक है कि उनके बर्साथ की काई में कापी दिक्तर को का सामना करना पड़ते हैं जिसकी शिकायक वो ग्राम पंचायक से कर चुकी हैं यहां तक कि वहार लगा शुकी हैं लेकिन उनकी कोई सुन करेगा कि इसकी शिकायक की सुनवाई की जाएगी कि नहीं की जाएगी क्यांगी आपको से मोनिका के साथ मैं सुप्रीदी सुनिये